सो हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Nursing Education के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज का ये क्लास रहेगा ESIC nursing officer के प्रीवियस ईयर के पेपर का class 4, ये चौथी क्लास है और पिछली जो तीन क्लासें हैं हमारी यूट्यूब चैनल पर डाली गई हैं। एक सेपरेट प्लेलिस्ट हम बना देंगे, उस प्लेलिस्ट का लिंक हमने telegram channel पर सेंड करेंगे और वहाँ से आप इजीली से पूरी पूरी क्लासें देख सकते हैं, या डायरेक्ट आप यूट्यूब चैनल पर क्लासें डली हुई है वहाँ से आप देख सकते हैं, ताकि अपकमिंग जो आने वाला हमारा जुलाई के अंदर एग्ज़ाम है ESIC nursing officer का, जिसमें आपको बाद में यह पछतावा नहीं होना चाहिए कि हमने प्रीवियस ईयर के पेपर नहीं पढ़े, काश पढ़ते तो हो सकता है इनमें से या इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलते। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है और वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। और टेलीग्राम यदि ज्वाइन करना है, आपको लगता है कि मुझे बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स या, या कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ चाहिए, तो telegram channel का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आज की क्लास का first question, the neonatal sorry the normal pH of arterial blood is, जो आर्टेरियल ब्लड होता है उसकी नॉर्मल पीएच कितनी होती है, ये क्वेश्चंस का पूछना है। अब आपको ध्यान रखना है कि नॉर्मल जो पीएच होती है वो सेवन पॉइंट फोर, ठीक, कितनी सेवन पॉइंट फोर है वो नॉर्मल पीएच है किसकी, आर्टेरियल ब्लड की, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट दोस्तों आइसो, आइसोटोनिक फ्लूइड के बारे में पूछा है कि आइसोटोनिक फ्लूइड कौन सा है। आइसोटोनिक फ्लूइड इज जीरो परसेंट नहीं है, वन परसेंट नहीं है, जीरो पॉइंट पैंतालीस नहीं है, zero point nine percent sodium chloride होता है। क्या zero point nine sodium chloride N A C L, जिसमें जीरो पॉइंट नाइन प्रतिशत होता है, ये क्या एक कैसा फ्लूइड होता है, आइसोटोनिक दोस्तों, ठीक है। आगे जब भी सोडियम का ये पूछे तो ये कैसा है, आइसोटोनिक फ्लूइड है, जो कि यूज़ करते हैं हम हाँ मोस्टली हाइपोवोलीमिया वगैरह इमरजेंसी के अंदर। During perineal operations patient are kept in, जब पेरिनियल ऑपरेशंस होता है तो पेशेंट को किस पोजीशन के अंदर रखा जाता है, क्या ट्रेंडेलनबर्ग पोजीशन के अंदर रखा जाता है, लिथोटॉमी पोजीशन, रिक्रूटमेंट पोजीशन और सिम्स पोजीशन। तो हमारी लिथोटॉमी पोजीशन है वो एक इम्पोर्टेंट पोजीशन है जो कि डिलीवरी के दौरान लेबर रूम में भी, इसमें लेबर रूम में भी ये सिचुएशन पोजीशन देखने को मिलती है। और यदि कोई पेरिनियल ऑपरेशंस भी हो रहे हैं तो यहाँ पर हम लिथोटॉमी पोजीशन को प्राथमिकता देंगे, वो पेशेंट के लिए एक कंफर्टेबल फील कराएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि epistaxis is bleeding from. Epistaxis word अपने आप में इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसकी जो ब्लीडिंग होती है वो कहाँ से होती है, कहाँ से होती है? नोज से होती है, जिसको हम नक्सीर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नक्सीर बोलते हैं। तो ये जो नक्सीर है वो नोज से ब्लीडिंग होती है, क्लियर। और जो है इसको हम एपिस्टाक्सिस कहते हैं। गम से, ईयर से, आई से ब्लीडिंग इसमें नहीं होती है। नेक्स्ट दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि the normal tidal volume of lung. अब नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम का मतलब क्या होता है कि जो हम एक्सपीरेशन, एक तो इंस्पिरेशन करते हैं फिर एक्सपीरेशन करते हैं, इन दोनों का इंस्पिरेशन माइनस एक्सपीरेशन करने के बाद में जो पीछे जो वॉल्यूम बचता है, जैसे जो वॉल्यूम है वो 500 ml आसपास बचता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, टाइडल वॉल्यूम फिक्स रहता है, हमेशा चेंजेस नहीं होता है, टाइडल वॉल्यूम वहीं फिक्स रहता है। इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन में हो सकता है थोड़ा बहुत बदलाव, पर जो टाइडल वॉल्यूम फिक्स रहता है वो कितना होता है, 500 ml। 500 ml tidal volume है वो फिक्स रहता है। तो यहाँ पर नॉर्मल टाइडल वॉल्यूम पूछा है किसका, लंग्स का, तो वो मेरे दोस्तों रहेगा कितना, वो रहेगा 500 ml। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चन हमारा रहेगा the hormone that stimulate release of bile into duodenum, जो किसको स्टिमुलेट करता है, रिलीज ऑफ बाइल को। ऐसा कौन सा हार्मोन है जो ड्यूडेनम के अंदर रिलीज ऑफ बाइल जो है स्टिमुलेट करता है, तो वो है दोस्तों कोलिसिस्टिकोनिन। कोलिसिस्टिकाइनिन है जो कि क्या है दोस्तों, वो ड्यूडेनम के अंदर हार्मोन को रिलीज करता है, स्टिमुलेट करता है। क्लियर चीज़ समझ में आ रहे होंगे हर एक क्वेश्चंस दोस्तों। हो सकता है दोस्तों यही क्वेश्चंस कहीं ना कहीं आपको देखने को मिल जाए, क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि आपको क्वेश्चन सरल लग रहा है, वो सरल नहीं है। आपको हर एक क्वेश्चंस को इम्पोर्टेंट और उसको महत्वता देते हुए आपको आगे बढ़ना है और आगे पढ़ाई करनी है। नेक्स्ट दोस्तों एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन से आप 5 स्टार भी इसमें लगा सकते हैं। Tenderness at McBurney point is suggestive of. सबसे पहले मैं बात करूंगा दोस्तों मैकबर्नी पॉइंट की, तो ये नाभि है, क्लियर चीज़ है। और यहाँ पे जो दोस्तों नाभि के जस्ट नीचे यहाँ राइट साइड में जो मैं आपको लाइनिंग करके बता रहा हूँ, यहाँ ये मैकबर्नी पॉइंट होता है। कौन सा, राइट साइड के अंदर जो पॉइंट होता है ये एब्डोमेन के जैसे एब्डोमेन है और ये नाभि है, यहाँ जो पॉइंट होता है उसको मैकबर्नी पॉइंट कहते हैं। अपेंडिक्स का राइट साइड में, क्या राइट साइड में जो यहाँ होता है वो मोस्टली मैकबर्नी पॉइंट होता है। और यहाँ पर ही टेंडरनेस होती है, पेन होता है, किसमें देखने को मिलता है वो एक्यूट अपेंडिसाइटिस।
जो अपेंडिक्स होता है उसका इन्फेक्शन होता है, इन्फ्लामेशन होता है, तो उस दौरान क्या देखने को मिलता है, मैकबर्नी पॉइंट पे पेन और टेंडरनेस देखने को मिलती है, जो कि राइट साइड में देखने को मिलती है। क्लियर चीज़, आई होप सारे आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा the reference point for the measurement of JVP is the, जो रेफरेंस पॉइंट है वो जुगुलर वेन प्रेशर है वो चेक करने के लिए किया जाता है, वो स्टर्नल एंगल, क्या दोस्तों स्टर्नल एंगल है वो इसमें यूज़ किया जाता है, जो कि मेजरमेंट करने के लिए किसका, जुगुलर वेन जो प्रेशर होता है उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा इसमें कि जो सेंट्रल इंसीसर है अपीयरेट, जो हमारे बच्चों के अंदर टीथ आते हैं इसको सेंट्रल इंसीसर है, सीआई की बात करें तो वो अपीयर किस मंथ पर होते हैं, फोर्थ, सिक्स, टेंथ और ट्वेल्थ। हम राइट आंसर की दोस्तों बात करेंगे तो वो सिक्स मंथ पे। यदि आपको सेंट्रल इंसीसर पूछे तो यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट है वो सेंट्रल इंसीसर है वो सिक्स मंथ पे। कब दोस्तों, सिक्स मंथ पे यहाँ पर जो है राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट दोस्तों एन्यूरेसिस मीन्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। एन्यूरेसिस का मतलब क्या होता है दोस्तों? एन्यूरेसिस का मतलब कफिंग इन स्लीप होता है या ब्रीथिंग लेस इन स्लीप या यूरिनेशन इन स्लीप, क्या होता है दोस्तों? यहाँ पर एक्चुअल में यूरिनेशन इन स्लीप, बच्चा सोता हुआ नींद के अंदर यदि टॉयलेट कर रहा है तो उसको बोलेंगे एन्यूरेसिस। वॉकिंग इन स्लीप है तो उसको हम क्या बोलेंगे, सोमना एम्बोलिज्म। क्या बोलेंगे दोस्तों? Somnambulism is the walking in in sleep. बच्चा जो है नींद के अंदर चल रहा है उसको हम सोमना एम्बोलिज्म कहेंगे। <clears throat> नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चंस की और मूव करते हैं हमारे सेशन का। इंपॉर्टेंट बहुत सारे क्वेश्चंस चलते आ रहे हैं और अभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है कि painful menstrual cramp is otherwise called. जो पेनफुल मेंस्ट्रुअल क्रैम्प होते हैं दोस्तों, बहुत दर्द होता है जब मेंस्ट्रुअल पीरियड या मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होती है तो उसको हम क्या बोलेंगे, डिसमेनोरिया। क्या बोलेंगे दोस्तों, डिसमेनोरिया। अब एमेनोरिया इसका मतलब क्या होता है, ये दो प्रकार का होता है, एक प्राइमरी होता है, एक सेकेंडरी होता है। क्लियर चीज़। अब सेकेंडरी और प्राइमरी क्या क्या होता है ये आपको समझने वाली बात है कि हो सकता है प्राइमरी अमेनोरिया के अंदर जब आ, आ, स्टार्ट होता है पीरियड एमसी लगभग तेरह चौदह साल के आ, उम्र में और most last and last sixteen year, सोलह साल से तक यदि कोई मेंस्ट्रुअल पीरियड स्टार्ट नहीं हुआ है तो उसको हम प्राइमरी अमेनोरिया कहेंगे। सेकेंडरी अमेनोरिया की हम बात करें, प्राइमरी अमेनोरिया के बहुत सारे कॉज हो सकते हैं, वेजाइनल स्टेनोसिस हो सकती है, कोई पीसीओडी हो सकती है, पॉलीसिस्टिक जो ओवेरियन डिजीज है वो हो सकता है, इसके अलावा सेकेंडरी अमेनोरिया की बात करें तो लैक्टेशन हो सकता है, प्रेगनेंसी हो सकती है और मेनोपॉज हो सकता है। ये जो सेकेंडरी अमेनोरिया का आता है जो कि एक कॉज है, और पैथोलॉजिकल कॉज मैंने प्राइमरी अमेनोरिया के बता दिए। अब बात करेंगे दोस्तों पॉलीमेनोरिया। पॉलीमेनोरिया के मतलब बार बार 21 दिन से पहले पहले, यदि 21 या 22 दिन से पहले बार बार यदि जैसे 19 दिनों के अंतराल में यदि कोई मेंस्ट्रुअल पीरियड आ रहा है, बाकी चीज़ें नॉर्मल है, ब्लीडिंग नॉर्मल है, टाइमिंग नॉर्मल है, ये सारी चीज़ें होती है तो उसको पॉलीमेनोरिया कहेंगे। मेनोमेट्रोलॉजी का मतलब कि बार बार ज़्यादा और इरेगुलर यदि मेंस्ट्रुअल पीरियड है और ज़्यादा है उसमें ब्लीडिंग, तो उसको बोलेंगे मेनोमेट्रोलॉजी। तो ये एक इम्पोर्टेंट टर्म्स है, आपको याद रखनी होती है एग्जाम के अंदर। इसमें बहुत सारा कई बार इसमें से क्वेश्चंस पूछा है, मैंने आपको पहले भी बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं दोस्तों। हमारा सेशन का एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, all of the following are killed vaccine except. सभी जो वैक्सीन है दोस्तों किल्ड वैक्सीन है, एक को छोड़ के। एक्सेप्ट का क्वेश्चन है तो कोलेरा, बीसीजी, पर्टुसिस, टिटेनस। तो हमारी बीसीजी है वो लाइव अटेन्यूएटेड वैक्सीन होती है जो कि किल्ड वैक्सीन नहीं है। ये दो सारी वैक्सीन है दोस्तों तीनों, कोलेरा, पर्टुसिस और टेटेनस, ये एक सभी प्रकार की किल्ड वैक्सीन है और बीसीजी है वो किल्ड वैक्सीन नहीं है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से अभी आप आजकल ये क्वेश्चन से एक लेटेस्ट हम मान सकते हैं। इसमें पूछा क्या दोस्तों, the most appropriate for introducing complementary जो फूड होता है बच्चे के अंदर हम कब देते हैं, ये पूछा है। कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग से पहले हम बात करें तो जो फीडिंग कराई जाती है उसके साथ में बच्चे को वाटर भी हम नहीं देते हैं और ओनली एंड ओनली बच्चा जो है मदर का दूध ही पीता है। और यदि छः मंथ या चार मंथ जो ऑप्शन आते हैं दोनों, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले राइट आंसर करना है फोर मंथ। ये जो फोर मंथ वाला शेड्यूल है वो आजकल आने लग गया है। पहले हम इसको सिक्स मंथ मानते थे, आजकल है वो फोर मंथ मानते हैं। तो यदि दोनों ऑप्शन में हो तो कॉम्प्लीमेंट्री फीडिंग का पूछते हैं तो चार मंथ वाला राइट करना, क्योंकि अब जो शेड्यूल में बुक्स में वगैरह चार मंथ की प्रायोरिटी दी गई है, तो आप लोग क्या करें चार मंथ वाला ही राइट करें। और दोनों नहीं दे रखा है तो सिक्स मंथ, सॉरी ये चार मंथ वाला नहीं दे रखा है, सिक्स मंथ दे रखा है तो सिक्स मंथ आपको राइट आंसर मानना है। इसमें बिल्कुल ही आप जो है कंफ्यूज ना हो। नेक्स्ट दोस्तों क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। Quantitative assessment of neonate condition at birth is done by. बच्चे का जो क्वांटिटेटिव हम असेसमेंट करते हैं नियोनेट का कंडीशन एट बर्थ जन्म के समय हम करते हैं तो वो अपगार स्कोर के माध्यम से करते हैं, जिसमें अलग-अलग पॉइंट होता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है।
और इसके अलावा जो बीपी है हम रिकॉर्डिंग करते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर जो ब्लड प्रेशर होता है मापने का इंस्ट्रूमेंट। नेक्स्ट बात करेंगे hydrocele is swelling of. Hydrocele होता है वो स्वेलिंग होती है, किसकी स्वेलिंग होती है? स्क्रोटम की। किसकी दोस्तों? स्क्रोटम की, लीवर की नहीं होती, स्प्लीन की नहीं और लिम्फ नोड की भी नहीं। स्क्रोटम जो होता है उनकी स्वेलिंग को हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोसिल, जिसमें फ्लूइड जो है स्क्रोटम के अंदर कलेक्शन हो जाता है, जिससे स्वेलिंग की मात्रा बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, myopia is correct by. Myopia जो होता है वो किसके द्वारा करेक्ट किया जाता है? तो हमेशा याद रखना, कंफ्यूज नहीं होना, कॉनकेव लेंस न कि convex. Myopia is correct by concave lens. Important question है, आपको ध्यान में रखना होगा। नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे haematopoiesis in adult occurs at. Haematopoiesis का मतलब क्या होता है दोस्तों कि यहाँ पर जो हमारी डब्ल्यूबीसी है और आरबीसी है और प्लेटलेट है, इनका निर्माण करना ही हेमेटोपोइसिस होता है। बच्चा जब यूट्राइन गर्भाशय में होता है उस दौरान जो लीवर है और हमारा गॉल ब्लेडर है उसके द्वारा निर्माण होता है। जब बर्थ बेबी बॉर्न हो जाता है उसके बाद बच्चों में जो है, इसमें जो बच्चों में है लॉन्ग बोन से मोस्टली देखने को मिलता है, जिसमें ह्यूमरस है, रेडियस है, ये जो बोन है। और मोस्टली अडल्ट की बात करें तो सॉफ्ट बोन में जैसे कि वर्टिब्रल है, वर्टिब्रा है, फ्लैट बोन सॉरी वर्टिब्रा है, ये जो हमारी स्कल बोन है, ये जो बोन है इनके द्वारा अडल्ट के अंदर हेमेटोपोइसिस देखने को मिलता है। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर हेमेटोपोइसिस अडल्ट अकर कहाँ होता है, तो वो रेड बोन मैरो में होता है। R B R B M, red bone marrow, R B M के अंदर हमारे को क्या देखने को मिलता है? हेमेटोपोइसिस। क्लियर चीज़ जो इम्पोर्टेंट है दोस्तों वो मैंने बता दिया कि आप इनको राइट करते जाएं, इंपॉर्टेंट फाइव स्टार लगाते जाएं। The longest portion in the fallopian tube is, fallopian tube की बात करें हम लॉन्गेस्ट तो है वो एम पी एम्पुलर पोर्शन जो कि थ्री सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। सबसे जो इन्फंडिबुलर एम्पुलरी इस्थमस और इंटरस्टिशियल, ये जो पार्ट है किसके पार्ट है? फैलोपियन ट्यूब के। आपको यदि कहीं पूछे तो यहाँ पर इस तरीके से आपको राइट आंसर लगाना है कि इन्फंडिबुलर यहाँ से लेकर ये सीरियल है, इधर से लेकर ये सीरियल है, क्रम वाइज आप व्यवस्थित कर सकते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों, ovulation is induction induced mainly for, जो ओवुलेशन होता है वो किसकी वजह से होता है? एल एच सर्ज की वजह से। एल एच जो है की वजह से क्या होता है दोस्तों, जो आ, हमारा एस्ट्रोजन है आ, वो पीक पे होता है और फिर एल एच सर्ज होता है, एल एच की वजह से ओवुलेशन देखने को मिलता है। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, इसको हम क्या बोलते हैं? ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। तो इस तरीके से क्वेश्चन दोस्तों आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे ESIC nursing officer के। तो I hope आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं। मेरी उम्मीद रहेगी आप लोगों से कि वीडियो को लाइक और शेयर करें और आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। और ये चौथी क्लास है, बाकी तीन क्लास यदि आपने नहीं देखी है तो चैनल पर ज़रूर जाकर देखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.